थाकर खबर पेखौप सुमा पेबाक अंदाज नमस्कार साथियों आज की इस प्रेस वारता में मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ साथियों पिछले दो सब्ता में हमने देखा की Enforcement Directorate आज सरकार की Enforce Directives की एक संस्ता बन गई है ED had become Enforce Directives from the Modi Government और हम पूछना चाहेंगे Enforcement Directorate से की आपके Enforce Directives जो आपको मिलते हैं सरकार से हम पूछना चाहेंगे सरकार से भी कि कुछ मामलों में आपकी इतनी लंबी और इतनी गहरी चुप्पी क्यों हैं कौन लोग है सरकार में जो आपको ऐसा करने से रोक रहें सातियों पिछले आठ साल में हमने देखा कि भारत सरकार के जो भी जूटे ब्रामक क्लेम्स थे वो एक-एक करके ढहते रहें पिछले दो सप्ता में कॉंग्रेस पार्टी के पूर्वध्यक्ष और हमारे नेता श्री राहूल गांदी जी को चौपन गंटे तक की ईडी ने पूछता आज की पर दो मामले आपको बहुत बहुत लेटेस्ट मामले आपके सामने रखूंगा वहां पर ईडी चुप है हम पूछना चाहते है उन मामलो में इतना सन्नाटा क्यों है बाई पहला मामला आता है यह मैं भी नहीं कह रहा सरकार भी नहीं कह रही देश का कोई एजन्सी नहीं कह रही पर स्री-लंका की State-owned स्री-लंका की सरकारी Electricity Board जिसका नाम है Ceylon Electricity Board उसके चेरकारी Electricity Board जिसका नाम है Ceylon Electricity Board उसके Chairman जो उनकी बिजली آपूर्ती करती है श्री-लंका में उसके चेर्मेन वहां की संसत के सामने खड़े होके कोई छोटी मोटी जगा भी नहीं श्री लंका की संसत के सामने खड़े होके कहते हैं कि हमारे राष्ट्रपती श्री राजपक्षा श्री लंका के राष्ट्रपती श्री राजपक्षा को मोदी जी ने प्रेशर ढला ये मैं नहीं कह रहा शीरी लंका बिजली विभाग के चेर्मन कह रहे हैं कि मोदी जी ने शीरी लंका की बिजली बोर्ड पे प्रेशर डाला उनके राश्ट्रपती के मारफ़त कि विंड़ पावर प्रोजेक्ट का काम श्रीर लंका में अडानी ग्रुप को दे दिया जाए मैंने भी नहीं का ये ये उनके बिजली बोर्ड के चेर्मेन कह रहे है क्या हमारे देश के प्रधान मंत्री प्राइवेट पार्टीज को ठेका दिलाने के लिए बने है क्या हमारे देश के भारत जैसे महान देश के प्रधान मंत्री किसी कंपनी के एजेंट के रूप में काम कर रहे है कि ठेका अडानी ग्रुप को देलवा दिया जाए क्या ED और अधर एजेंसीज ने इस पे जाच करना उप्युक्त नहीं समझा वहाँ पे इतनी खामोशी क्यों रखी गई अरे हम तो चौपन घंटे की जाच करके भी आगे और आगे भी हर अगनी परिक्षा दे देंगे हमें कोई चिंता नहीं है पर वो लोग जिनका नाम श्री लंका के बिजली बोर्ड के चेर्मेन पार्लियमेंट के सामने कहते हैं कि मोदी जी उन पे दबाव डाल रहे है श्री लंका की सरकार पे कि विंड पावर का प्रोजेक्ट अडानी को दे दिया जाए क्या उनके उपर एडी की पूस्ताच नहीं होनी चाहिए क्या एनफोर्स्मेंट डायरेक्टरेट जो की आज सरकार की एनफोर्सिंग डायरेक्टिव्स बन चुकी है क्या उन्होंने इस पे संग्यान लेके मोदी जी को समन दिया क्या इसकी जाच की कि क्या इस बात में कितनी सच्चाई है कि श्रिलंका का बिजली बोर्ड का चेर्मेन खुले आम अपनी संसद में बोलते हैं कि मोदी जी उन पे दबाव डालते हैं उनके राष्ट पती पर कि विंड एनर्जी का प्रोजेक्ट अडानी को दे दिया जाए क्या इस बात में इस बात का संग्यान इडी ने लिया इतना सन्नाटा उनमें इस बात के लिए क्यों रह गया कौन उनको रोक रहा था ये तो हो गया पॉइंट नंबर वन दूसरा पॉइंट भी लाया हूँ और दो ही पॉइंट की बात करूँगा जैसे ही 2014 में मोदी जी ने सत्ता संबाली उस 2014 में सत्ता संबालते ही State Bank of India ने एक Draft M.O.U बनाया और उस Draft M.O.U के तहट एक बिलियन डॉलर एक बिलियन डॉलर अर्थाथ 7,825 करोड रुपया उस M.O.U के तहट State Bank ने और दुनिया के सारे बैंकों ने एक कंसोर्शियम बनाके अडानी को फंडिंग देने का सोचा और ये कहां पे फंडिंग दे रहे थे अडानी को आस्ट्रेलिया में माइन्स के लिए जब इसका विरोध देश में हुआ जब इसका विरोध आस्ट्रेलिया में हुआ तो इस MOU को निरस्ट कर दिया, बात यहीं खतम नहीं हुई, उसके पश्चाद 2020 में पुन, State Bank of India ने 5000 करोड का funding का proposal अडानी कैमीर चेल कोल प्रोजेक्ट इन ऑस्ट्रेलिया, जब इसका भी वहाँ पे Climate Activists ने विरोध किया, जब इसका भी वहाँ पे Investors लाइक MUNDY और AXA ने विरोध किया, तो State Bank ने इसको भी बहुत स्टक, अभी इसका क्या इस्तिति है मुझे नहीं पता, सत्ता संभालते ही 7,825 करोड का $1,000,000 का funding अडानी को Australia के mines में देने का निर्ने किया, MOU बनाया State Bank ने, विरोध हुआ तो उस MOU को वहीं रोग दिया, 2020 में पुना Australia की एक coal mines के लिए 5,000 करोड की funding का निर्ने State Bank of India करती है, जब इसका विरोध वहाँ के investors करते हैं, तो वो deal stuck हो जाती है, अभी इस deal की क्या इस्तिति है हमें नहीं पता, हमारा सवाल है, क्या E.D. ने कभी अडानी को बुला के पूछा, कि आप किस से pressure डलवा रहे हो State Bank of India से लोन लेने के लिए, क्या E.D. ने State Bank के को बुला के पूछा, कि विद्ध मंत्राले में बैठे कौन से मंत्री आपके उपर दबाव डाल रहे हैं, कि आप अडानी को लोन दो, और ऐसे और भी कई किस से लिस्ट बहुत लंबी है, पाच-छे issues आपको just passing remark कर रहा हूं, क्या E.D. ने कभी इश्वरप्पा को बुला के पूछा, कि ये 40% कमिशन जो करनाटक सरकार, ये मैं नहीं कह रहा हूं, वहां के Contractors Association के चेर्मेन ने प्रेस वारता करके बोला, क्या E.D. ने बोमई हिसाब को बुला के पूछा करनाटक के मुक्यमंत्री को, क्या आपके उपर चार्ज है, क्या आप जो भी काम करते हो, उस पे 45% कमिशन लेते हो, क्या वहां पे E.D. ने पूस्ताच की, क्या E.D. ने कभी बुला के मध्यपरदेश के मुक्यमंत्री को पूछा, कि व्यापम के घोटाले के दोशी कौन-कौन है, क्या E.D. ने कभी गुजरात के मुक्यमंत्री को पूछा, कि कांडला बंदरगा पे 260 किलो ड्रग कांडला जो ये बंदरगा है, वहां पे कैसे मिली, उसका क्या सोर्स था, क्या E.D. ने कभी हेमंत बिश्व सर्मा को पूछा, कि ये PPE कित का घोटाला कैसे हुआ, क्या E.D. ने गोवा सरकार को बुला के पूछा, जब सत्यपाल मलिक ने स्वयम, जो कि गोवा के गवर्नर थे, कहा पब्लिकली कि गोवा सरकार जो भी करती है इस धर्ती के नीचे, उसमें करप्शन है, इतना सन्नाटा महा E.D. को क्यों आ जाता है, ऐसा उनके उपर क्या द जैसे महान लोकतांत्रिक देश के प्रधान मंत्री, एक इंडिवीज्वल कंपनी की पैरवी, विदेशी सरकार को क्यों कर रहे हैं, इस बात का संग्यान कौन लेगा, हम पूछना चाहते हैं कि कौन से मंत्री और बिरोक्रेट्स E.D. के उपर इस इन्वेस्टिगेशन को न अडानी ग्रुप को बुला के पूछेगा कि आपको 7,825 करोड रुपे की 1 बिलियन डॉलर की फंडिंग का स्टेट बैंक M.O.U. साइन करता है और उसको जब चारो तरफ से दबाव आता है तो उसको निरस्त किया जाता है, पुना 5,000 करोड का लोन देने का एक M.O.U. पिस कैंसिल करता है, कौन लोग है वित्तमंत्राले में और प्रधानमंत्री कार्याले में बैटे हुए, जो स्टेट बैंक पर दबाव डालते हैं बार बार कि अडानी ग्रुप को फंडिंग की जाए, क्या E.D. ये संग्यान लेगा? हमारा तीसरा सवाल है कि क्या E.D. की व बिना सबूत के विपकसी दलों के नेताओं को सुबे से शाम बुलाके रात के डेड़ डेड़ बज़े तक साड़े बारा एक एक बज़े तक पूस्ताच करता है, क्या उनकी विश्वस्नियता इन केसेज जो मैंने आपके सामने रखे, दो तो बड़े केस और बाकी इंप्रेशन है